हेलो, नमस्कार दोस्तों, आपका पुनः स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है, सुस्वागतम दोस्तों। दोस्तों चलते हैं प्रश्नों की श्रृंखला में आगे। वृहद रूपांतरण में कितने छंद हैं, ये अभी पिछले वीडियो में मैंने यहाँ छोड़ा था, तो सोलह हज़ार तीन सौ छः छंद हैं। तो सोलह हज़ार तीन सौ छः छंद हैं। वृहद रूपांतरण की प्रति कहाँ पर सुरक्षित है? तो ये उदयपुर राज्य के पुस्तकालय में है तथा इसे नागरी प्रचारणी सभा काशी द्वारा प्रकाशित करवाया गया। तो ये उदयपुर राज्य पुस्तकालय में सुरक्षित है और नागरी प्रचारणी सभा काशी द्वारा प्रकाशित करवाया गया था। पृथ्वीराज रासो के मध्यम रूपांतरण में कितने छंद हैं तथा इसको प्रकाशित किसने करवाया? अगला प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो के मध्यम रूपांतरण में कितने छंद हैं तथा इसको प्रकाशित किसने करवाया? तो मध्यम रूपांतरण में सात हजार छंद हैं। मध्यम रूपांतरण में सात हजार छंद हैं, यानी एक तरह के पद हैं। अगरचंद नाहटा ने इसका प्रकाशन करवाया, अगरचंद नाहटा ने इसका प्रकाशन करवाया और ये जैन ज्ञान भंडार बीकानेर में सुरक्षित है। जैन ज्ञान भंडार बीकानेर है, उसके अंदर क्या है, सुरक्षित है। अगला प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो के लघु रूपांतरण में कितने सर्ग हैं तथा इसको प्रकाशित किसने करवाया? तो लघु रूपांतरण में उन्नीस सर्ग हैं और पैंतीस सौ छंद हैं और चंद्र सिंह ने इसका प्रकाशन करवाया और ये डॉक्टर पी शर्मा द्वारा भी संपादित और प्रकाशित हुआ है। ये अनूप संस्कृत पुस्तकालय बीकानेर में सुरक्षित है। अगला प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो की लघुत्तम संस्करण की खोज किसने की? लघुत्तम यानी सबसे छोटे, तो अगरचंद नाहटा ने की। इसमें तेरह सौ छंद हैं, इसका प्रकाशन भी अगरचंद नाहटा ने करवाया है। डॉक्टर दशरथ शर्मा तो इसे ही प्रमाणिक मानते हैं, यानी लघु संस्करण है उसी को ही डॉक्टर दशरथ शर्मा है वो प्रमाणिक मानते हैं। अगला है, डॉक्टर माता प्रसाद ने पृथ्वीराज रासो को कौन सी सदी का काव्य माना है? तो विक्रम संवत चौदह सौ के आसपास की रचना माना है। तो विक्रम संवत चौदह सौ के आसपास की रचना माना है। अगला है, बीसलदेव रासो के रचनाकार का क्या नाम है? तो नरपति नालय है। परमाल रासो के रचयिता कौन है? तो जगनिक हैं। परमाल रासो के रचना रचयिता जगनिक। बुद्धि रास के रचयिता कौन है? बुद्धि रास के रचयिता कौन है? शालिभद्र सूरी हैं। शालिभद्र सूरी हैं। खुमान रासो के रचनाकार दलपति विजय हैं। खुमान रासो के रचनाकार दलपति विजय हैं। चंदन बाला रास के रचयिता आसगु कवि हैं। चंदन बाला रास के रचयिता आसगु कवि हैं।
विजयपाल रासो के रचनाकार कौन हैं? तो नल्ल कवि हैं। विजयपाल रासो के रचनाकार नल्ल कवि को माना जाता है। दोनों हमीर रासो के रचनाकार कौन कौन है? हमीर रासो दो हैं और पहले हमीर रासो है उसके रचनाकार का नाम जोधराज है और दूसरे हमीर रासो जो अप्राप्य है उनके सारंगधर हैं। तो हमीर रासो है एक का, हमीर रासो एक है उसके जोधराज और दूसरे हैं वो सारंगधर हैं, यानी हमीर रासो दो हैं, दो पाए जाते हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने रासो शब्द की उत्पत्ति किससे मानी है? तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने रासो शब्द की उत्पत्ति किससे मानी? तो रास नामक छंद से मानी है। ये प्रश्न मोस्ट है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने रासो शब्द की उत्पत्ति किससे मानी है? तो रास नामक एक छंद है उससे मानी है। राजस्थानी में कहते हैं ना कि के रासो है। पृथ्वीराज रासो को डॉक्टर नगेंद्र ने क्या कहा है? तो पृथ्वीराज रासो को डॉक्टर नगेंद्र ने क्या कहा है? तो देखते हैं, पृथ्वीराज रासो को डॉक्टर नगेंद्र ने घटना कोश कहा है। पृथ्वीराज रासो को डॉक्टर नगेंद्र ने घटना कोश कहा है। पृथ्वीराज विजय नामक नाटक की रचना किसने की? जयानक ने की। पृथ्वीराज विजय नामक नाटक की रचना जयानक ने की। अगला है, आबू के अग्निकुंड से चार क्षत्रिय वंशों की उत्पत्ति किस ग्रंथ में बताई गई है? आबू के अग्निकुंड से चार क्षत्रिय वंशों की उत्पत्ति किस ग्रंथ में बताई गई है? तो यह है पृथ्वीराज रासो में बताई गई है। आबू के अग्निकुंड से चार क्षत्रिय वंशों की उत्पत्ति पृथ्वीराज रासो में बताई गई है। पृथ्वीराज रासो के बारे में सबसे पहले जानकारी किसने दी? तो सबसे पहले जो जानकारी देने वाले थे वो कर्नल जेम्स टोड थे। कर्नल जेम्स टॉड ने पृथ्वीराज रासो के बारे में सबसे पहले जानकारी जनसामान्य के सामने उपलब्ध करवाई। बाबू गुलाब राय ने पृथ्वीराज रासो को क्या कहा? बाबू गुलाब राय ने पृथ्वीराज रासो को क्या कहा? बाबू गुलाब राय ने पृथ्वीराज रासो को स्वाभाविक विकासशील महाकाव्य कहा। स्वाभाविक विकासशील महाकाव्य कहा। स्वाभाविक विकासशील महाकाव्य कहा। बाबू श्याम सुंदर दास और उदय नारायण तिवारी ने पृथ्वीराज रासो को किसकी संज्ञा दी? बाबू श्याम सुंदर दास और उदय नारायण तिवारी ने पृथ्वीराज रासो को किसकी संज्ञा दी? विशाल वीर काव्य की संज्ञा दी। विशाल वीर काव्य की संज्ञा है वो दी गई।
पृथ्वीराज रासो को राजनीति की महाकाव्यात्मक त्रासदी किसने कहा? पृथ्वीराज रासो को राजनीति की महाकाव्यात्मक त्रासदी किसने कहा? तो डॉक्टर बचन सिंह ने कहा। कैमासवध किस काव्य की घटना है? ये पृथ्वीराज रासो की घटना है। अगला है, किस विद्वान ने पृथ्वीराज विजय नामक नाटक के आधार पर पर पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक घोषित किया? प्रश्न है, किस विद्वान ने पृथ्वीराज विजय नामक पृथ्वीराज विजय नामक नाटक के आधार पर पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक घोषित किया? तो ये उत्तर है डॉक्टर वूलर ने। डॉक्टर वूलर ने इन्हें अप्रमाणिक घोषित किया, डॉक्टर वूलर ने। अगला प्रश्न है, आला खंड किस रासो काव्य का एक खंड है? आला खंड किस रासो काव्य का एक खंड है? तो इसका उत्तर है परमाल रासो का। परमाल रासो का एक खंड है जिसका नाम है आला खंड। परमाल रासो का कौन सा खंड प्राप्त हुआ है? तो परमाल रासो का आला खंडी प्राप्त हुआ है, बाकी खंड प्राप्त नहीं हुए हैं। आला खंड में किसकी वीरता का वर्णन है? आला खंड में आला और उदल की वीरता का वर्णन है। आला और उदल की वीरता का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न है, विसलदेव रासो की कहानी किस पर आधारित है? विसलदेव रासो की कहानी किस पर आधारित है? तो इसका उत्तर देखते हैं। परमार भोज की पुत्री राजमती तथा बिसलदेव पर। परमार भोज की पुत्री राजमती तथा बिसलदेव पर आधारित है। और परमार भोज की पुत्री राजमती तथा बिसलदेव तृतीय के विवाह वियोग और पुनर्मिलन पर आधारित है। विवाह वियोग और पुनर्मिलन पर आधारित है। विवाह हुआ, वियोग हुआ और दोबारा मिलन हुआ। पृथ्वीराज रासो का समय कितना माना गया है? तो संवत 1225 से बारह के मध्य ये लिखा गया है। संवत 1225 से बारह के मध्य इसको लिखा गया है, इसकी रचना हुई है। पृथ्वीराज रासो को महाकाव्य किसने नहीं माना है? डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने महाकाव्य नहीं माना है। पृथ्वीराज रासो को डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने महाकाव्य नहीं माना है। पृथ्वीराज रासो में महाकवि चंद ने कितने छंदों का प्रयोग किया है? पृथ्वीराज रासो में महाकवि छंद ने कितने छंदों का प्रयोग किया है? तो यह अलग अलग है। कुछ विद्वानों के अनुसार अड़सठ तथा कुछ विद्वानों के अनुसार बेहतर छंदों का प्रयोग किया है। तो दोस्तों, इस प्रश्न में जो भी विकल्प मिले उसके आधार पर हमें सही करना है। तो कुछ अड़सठ मानते हैं, कुछ बेहतर मानते हैं, दोनों चीज़ें सामने आ रही हैं। और हिंदी में बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो अलग अलग रूपों में हमारे सामने आते हैं। अगला है, श्यामल दास के अनुसार पृथ्वीराज के मुख्य भाट का नाम क्या था? तो श्यामल दास जी के अनुसार पृथ्वीराज के जो मुख्य भाट थे उनका नाम क्या था? तो पृथ्वी भट्ट था, न कि चंदबरदाई था। तो उनका नाम पृथ्वी भट्ट बताया जा रहा है। अगला है, दिनमान पत्र के संपादक का नाम बताइए। तो दिनमान पत्र का संपादन है वो रघुवीर सहाय ने किया। ज्ञानोदय पत्रिका के संस्थापक कौन थे? ज्ञानोदय पत्रिका के संस्थापक कौन थे? तो कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर थे। ये प्रश्न कल भी देखा था। वसुधा के संपादक का नाम बताइए। तो हरिशंकर परसाई थे। नई कहानियाँ नामक मासिक पत्र का संपादन किसने किया? तो भैरव प्रसाद गुप्त ने किया। संचेतना मासिक पत्र का संपादन किसने किया? तो इसका उत्तर है महीप सिंह ने किया। सारिका मासिक पत्र का संपादन किसने किया? कमलेश्वर ने किया। अगला है, नटरंग त्रैमासिक के संपादक कौन थे? तो नेमीचंद्र जैन थे। नई कविता के संपादक कौन थे? तो नई कविता के संपादक जगदीश गुप्त और रामस्वरूप चतुर्वेदी थे। प्रतीक के संपादक का नाम बताइए। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन आगे है। अगला है, सरस्वती पत्रिका के संपादक का नाम बताइए। तो श्याम सुंदर दास है। समालोचक के संपादक का नाम बताइए। तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी थे। हालाँकि ये प्रश्न है उसका उत्तर नहीं है। साहित्य संदेश का संपादन किसने किया? तो साहित्य संदेश का संपादन डॉक्टर बाबू गुलाब राय ने किया। साहित्य संदेश का संपादन। हंस के संपादक कौन थे? हंस के संपादक कौन थे? तो पहले प्रेमचंद जी थे और उसके बाद शिवदान सिंह चौहान और उसके बाद अमृत राय। यानी पहले प्रेमचंद, फिर शिवदान सिंह चौहान और फिर अमृत राय। मर्यादा मासिक पत्रिका का संपादन किसने किया? तो मर्यादा मासिक पत्रिका का संपादन कृष्णकांत मालवीय ने किया। रामकुमार वर्मा का हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास कब प्रकाशित हुआ? तो सन 1938 में प्रकाशित हुआ। अगला प्रश्न है, नागरी प्रचारिणी सभा द्वारा प्रकाशित हिंदी साहित्य का इतिहास कितने खंडों में विभाजित है? तो ये 16 खंडों में विभाजित है। ये प्रश्न मोस्ट है। नागरी प्रचारिणी सभा द्वारा प्रकाशित हिंदी साहित्य का इतिहास कितने कितने खंडों में विभाजित है? तो ये 16 खंडों में विभाजित है। अगला प्रश्न है, रीति काव्य की भूमिका, रीति काव्य की भूमिका किसकी रचना है? तो ये डॉक्टर नगेंद्र की रचना है।
हजारी प्रसाद द्विवेदी की हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित पुस्तकों के नाम बताइए। हजारी प्रसाद द्विवेदी की हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित पुस्तकों का नाम बताइए। तो हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य की भूमिका डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास हजारी प्रसाद द्विवेदी। हिंदी साहित्य का आदिकाल डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो हिंदी साहित्य के बारे में तीन पुस्तकें इन्होंने लिखी हैं, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, हिंदी साहित्य का आदिकाल। हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, हिंदी साहित्य का आदिकाल। तो तीनों रचनाओं का नाम याद रखना है। डॉक्टर ग्रियर्सन द्वारा रचित हिंदी साहित्य का इतिहास कब प्रकाशित हुआ? तो इसका उत्तर देखते हैं। The modern vernacular literature of Hindustan 1888 में प्रकाशित हुआ। The modern vernacular literature of Hindustan 1888 में प्रकाशित हुआ। अगला क्वेश्चन है, मिश्र बंधुओं द्वारा लिखे गए हिंदी साहित्य के इतिहास का नाम बताइए। तो मिश्र बंधुओं ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा, उसका नाम है मिश्र बंधु विनोद, जो कि चार भागों में विभक्त है, यानी चार भाग हैं इसके। मिश्र बंधु विनोद है जिसके चार भाग हैं। प्रथम तीन भाग 1913 में प्रकाशित हुए और चौथा भाग 1934 में प्रकाशित हुआ। तो प्रथम तीन भाग 1913 में और चौथा है 1934 में प्रकाशित हुआ। तो मिश्र बंधु विनोद के चार भाग हैं, पहले तीन भाग 1913 में प्रकाशित हुए और चौथा भाग है वो 1934 में प्रकाशित हुआ। शिव सिंह सेंगर ने शिव सिंह सरोज की रचना कब की? तो 1823 ईस्वी में की। शिव सिंह सेंगर ने शिव सिंह सरोज की रचना किस कब की? तो 1823 में की। और शिव सिंह सरोज है वो भी हिंदी साहित्य का इतिहास है, ये ध्यान में रखना। मिस पाल किसकी कहानी है? तो मिस पाल है वो मोहन राकेश की कहानी है। किसकी कहानी है? मोहन राकेश की कहानी है। तो धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत आभार। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों मैं एक बात आपको बता देता हूँ कि मैंने अब ऊपर जो चमक दमक वाला लोगो है वो लगाना बंद कर दिया है, क्योंकि मेरे चैनल को वही देख पाएगा या एक तरह से जो उनको वीडियो को देख पाएगा जो कि मेरे से जुड़ा हुआ हो। कहने का मतलब है कि चैनल को सब्सक्राइब किया हो, अन्यथा ऊपर से देखने पर या थंबोल देखने पर कोई ऐसा विशेष नज़र नहीं आएगा, क्योंकि थंबोल लगाना मैंने क्या कर दिया है, बंद कर दिया। इसलिए बंद कर दिया क्योंकि ऊपर दिखाया कुछ जाता है, होता कुछ है, तो इसलिए मैंने इस चीज़ को बंद ही कर दिया कि जो विद्यार्थी पढ़ने वाले हैं, जो हमसे जुड़े हुए हैं, तो वो हमारी जानकारियों को यानी बिना थंबोल के ही देख लेंगे। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत आभार वीडियो देखने के लिए।